हेलो दोस्तों, अगर आपके phone ka internet भी भाई Bina use करे ही ख़त्म हो जाता है, आप यूज़ नहीं करते और कभी-कभी आप देखते होंगे भाई आपने पूरे दिन नहीं चलाया और आपका नेट ख़त्म हो चुका है, ठीक है। आपके पास मैसेज आ जाता है भाई, आपने देखो पचास परसेंट का आता है, फिर नाइन्टी परसेंट का आता है, फिर सौ परसेंट आपका डाटा ख़त्म हो जाता है। कभी-कभी आपके साथ होता होगा, आप सोचते होंगे भाई मैंने कुछ यूज़ नहीं करा तो भाई कैसे मेरा जो है internet ख़त्म हो गया। तो भाई वो कैसे ख़त्म होता है मैं आपको बताता हूँ। आपको करना क्या है, दो सेटिंग्स बताऊंगा भाई। आपको अपने फ़ोन के Play Store के अंदर जाना है, ठीक है। Play Store में जाकर आपको यहाँ ऊपर कोने में अपना प्रोफाइल दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे मेरे में फ़ोटो लग रहा है, आपके में ए बी सी डी कुछ इस तरह से लिखा होगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करते ही आपकी आईडी यहाँ पर खुल जाएगी। मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ ताकि मेरी ईमेल आईडी ना दिखे। ये देखो, अब ये ऊपर आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी। तो आपको ऊपर कुछ नहीं करना, आपको नीचे यहाँ सेटिंग्स में आ जाना, यही वाला पेज खुलेगा आपका भी। तो आपको सेटिंग्स में आके क्लिक करना है। सेटिंग्स में आके जैसे ही आप क्लिक करोगे भाई, आपको यहाँ पे ये जो है नेटवर्क प्रेफरेंस का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ पे आपको दिखाई देगा ऑटो अपडेट ऐप्स का, ठीक है। इस पे क्लिक करना। इस पे क्लिक करोगे भाई ये क्या होता है, अगर ये आपका यहाँ पे ऑटो अपडेट्स ऑल पे आ गया ना, तो हो गया update all apps over WiFi और मोबाइल डाटा। इसमें क्या होता है, ऐप्स के अंदर भाई अपडेट्स आते रहते हैं। तो वो क्या है, अगर आप इसको यहाँ ऑटो पे कर दोगे अपडेट ऑल पे, ठीक है, तो क्या होगा, जैसे ही अपडेट आएगा तुरंत आपकी ऐप, आप नेट ऑन करोगे, आपकी ऐप तुरंत से अपडेट होना शुरू हो जाएगी। भाई जो ऐप्स जो अपडेट होती हैं उनके अंदर आपका फ़ोन का डाटा यूज़ होता है, डाटा ख़त्म होता है। उन ऐप्स के ऊपर लिखा होता है कि भाई इतने एमबी का इसके अंदर है, पचपन एम बी, बीस एम बी, सौ एम बी का जो है उसके अंदर अपडेट होता है, तो उस पर लिखा होता है। अगर आप यहाँ से इसे कर दोगे तो आपकी ऐप ऑटोमेटिक अपडेट होने लगेगी, आपको पता नहीं लगेगा, आपका नेट ख़त्म हो जाएगा। तो इसको डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पे रखना है। और जब आपको जिस ऐप को आप यूज़ करते हो, क्योंकि फ़ोन की सारी ऐप्स में अपडेट आते हैं, कुछ ऐप्स होती हैं जिनको आप यूज़ नहीं करते हो, तो इसको डू नॉट अपडेट्स पे कर देना। और जब आपको जो ऐप अपडेट करनी हो भाई मैनुअली जाके उसको अपडेट कर लेना अपने फ़ोन में Play Store पर जाकर। भाई जो आप यूज़ व्हाट्सअप यूज़ करते हो या इंस्टाग्राम करते हो या फेसबुक करते हो, तो उसको वहीं पर जाके अपडेट कर लेना Play Store पर जाकर, ठीक है। कैसे करना है वो भी मैं बता देता हूँ। आपको Play Store अपना ओपन करना है, ये देखिए, अगर आपको नहीं आती है Play Store ओपन करना और यहाँ पर सर्च कर लेना, ठीक है। जैसे फेसबुक कर लेते हैं सर्च, अगर फेसबुक आप चलाते हो फेसबुक आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे ओपन लिखा है ना, यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, तो बस यहाँ से अपनी ऐप को अपडेट कर लेना, वहाँ से बंद कर लेना, ठीक है। दूसरा काम आपको क्या करना है, फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद सबसे नीचे आप जाओगे ना, तो यहाँ पे अबाउट डिवाइस का ऑप्शन आपको दिखाई देगा या फिर सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो कुछ फ़ोनों में अलग-अलग होता है, तो यहाँ पर दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना। अब जैसे मेरे में यहाँ पे आता है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, तो चेकिंग फॉर अपडेट आ गया ना, तो सॉफ्टवेयर फ़ोन का अपडेट यहाँ से होता है। और भाई फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट तो एक जी बी दो जी बी तक का भी आता है, उससे भी ज़्यादा आता है। तो अगर ये भी आपका ऑटो अपडेट पे लगा होगा तो ये भी आपका अपने आप जब भी कभी अपडेट आएगा तो उस दिन आपका डाटा ख़त्म हो जाएगा और आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप यूज़ नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, ये ऊपर तीन बिंदी पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ऑटो अपडेट का ऑप्शन देखो ऊपर आएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे, जैसे मैंने ऑटो डाउनलोड टर्न ऑफ कर रखा है ना, अगर ये भी आपके में यहाँ ऑन होगा ना, वाईफाई और मोबाइल डाटा पे होगा, तो आपका फ़ोन जो है जैसे ही अपडेट आएगा अपने आप ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। तो इसको भी आपको do not allow पे कर देना है, ठीक है, टर्न ऑफ कर देना है, टर्न ऑफ हो जाएगा। इस तरीके से रखना। तो जब आपको ज़रूरत पड़े, जब आपके में नेट हो, आपका फ़ोन स्लो करे या कुछ उसमें और दिक्कत आए, तो तब आपको अपना ऐप उसको सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है, ठीक है। तो ये दोनों सेटिंग कर लेना, आपका डाटा कभी अचानक से ख़त्म नहीं होगा कि आपको पता नहीं लगा और भाई इन प्रॉब्लम की वजह से, मतलब अपडेट की वजह से आपका डाटा खत्म नहीं होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, ऐसी और वीडियो देखने हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।